Karanveer के सामने, Vivian Dsena के सामने अब Avinash ने एक बार फिर से की सारी की सारी हदें पार। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि बिग बॉस के घर के अंदर एक बार फिर से राशन को लेकर बिग बॉस ने सबसे बड़ी लड़ाई करवा दी है। क्या कुछ हुआ है इस राशन वाले टास्क में, किस तरह से यहां पर Avinash ने एक बार फिर से Karanveer Mehra के मुंह पर बड़ा जवाब दे दिया है और Karanveer Mehra भी Avinash के बाप पर जाते हुए नजर आ रहे हैं। चलिए आपको बताते हैं, पूरी डिटेल बताते हैं, लेकिन चैनल पर पहली बार आए हैं वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। दरअसल आपको बता दें कि बिग बॉस ने सभी कंटेस्टेंट को एक्टिविटी एरिया में बुलाया, जहां पर जो दो जेल के अंदर सदस्य हैं Avinash और अरफीन, इन दोनों को सामने सोफे पर बैठाया और बाकी कंटेस्टेंट को पूरे के पूरे Avinash और अरफीन के सामने बिठा दिया, जहां पर बिग बॉस ने कहा कि अब बारी बारी से कंटेस्टेंट आएंगे और अपने दिल की सबसे करीब वाली चीज़ पूरी तरह से यहां पर भस्म कर देंगे, जिसके बदले में उन्हें राशन मांगना पड़ेगा। ऐसे में जब बारी आई Karanveer Mehra की, तो यहां पर करणवीर ने ऐसी बात कह डाली कि Avinash के भी होश उड़ गए और वहां पर बिग बॉस की बोलती भी पूरी तरह से बंद रह गई। जी हां, करणवीर ने कहा कि सर, मैं राशन के लिए अपने दिल की करीबी से करीबी चीज़ तो बहुत दूर की बात है, मैं अपने पैर के अंगूठे का नाखून भी कुर्बान नहीं करने वाला हूं, वो भी इस आदमी यानी Avinash की ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए। मैं इस घर के अंदर भूखा रह लूंगा, मैं इस घर के अंदर चोरी करके खाना खा लूंगा, मैं इस घर के अंदर मांग के खाना खा लूंगा, भूखा मर जाऊंगा, लेकिन Avinash जैसे घटिया इंसान से मैं राशन नहीं मांगूंगा, वो भी अपनी ऐसी चीज़ के बदले जो मेरे दिल के काफ़ी करीब है। तो यहाँ पर एक बार फिर से Avinash और Karanveer Mehra दोनों के बीच ज़बरदस्त झगड़ा हो चुका है, जिसमें Vivian Dsena पूरी तरह से देखते रह गए। और जब बारी आई Rajat Dalal की, तो रजत ने भी यहाँ पर यही बात कही कि मेरे दिल के करीब जो है वो दो धागे हैं मेरे पास और एक कछुआ है जो कि मुझे सुकून देता है, जिसकी वजह से मैं रात को अच्छी नींद सो पाता हूँ। मैं जो है इस घटिया आदमी के लिए मैं भी ये चीज़ें कुर्बान नहीं करने वाला हूँ। राशन मिले ना मिले, मैं भूखा इस घर में रह लूँगा, लेकिन अपने दिल की जो मेरे करीबी चीज़ें हैं मैं इनको कभी भी कुर्बान नहीं करने वाला हूँ। यानी कुल मिलाकर बात करें तो एक बार फिर से Avinash और करण दोनों के बीच में ज़बरदस्त झगड़ा हो चुका है। देखना ये होगा कि ये राशन किस किस को दिया जाता है। वैसे आपको ये टास्क कैसा लगा है और Karanveer ने जो बात कही है वो कितनी सही लगी है आपको, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दें। और बिग बॉस से जुड़ी लेटेस्ट से लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो को लाइक करें, पेज को फॉलो भी ज़रूर से ज़रूर आप लोग कर दें।